आज हम बनाएंगे ये बहुत ही टेस्टी और एकदम क्रिस्पी से Bread Parcels. देखने में ही आप देख रहे हो कि कितने यमी लग रहे हैं ये। इन Bread Parcels को आप चाहो तो बच्चों को नाश्ते में दे सकते हो, लंच बॉक्स में पैक कर सकते हो, या फिर शाम की वो छोटी-छोटी सी भूख हो या फिर पार्टी हो, सब में सर्व करिए, ये सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। और इन पार्सल्स को आज हम दो तरीके से बनाना देखेंगे। एक हम इसे बनाएंगे बेक करके और वो भी बिना अवन कढ़ाई में, दूसरा हम इसे बनाएंगे तवे के ऊपर टोस्ट करके। दोनों ही तरह से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं ये, आप ज़रूर ट्राई करिएगा इसे। तो इसके लिए ना सबसे पहले हम एक सिंपल सी Stuffing बनाएंगे, जिसके लिए जो भी सब्ज़ी आपको पसंद हो, आप अपने घर में बच्चों को बड़ों को खिलाना चाहते हो, बस उन सारी सब्जियों को बारीक काट के ना एक बोल में मिक्स कर लेना है। और सब्जियों में मैं आज यूज़ कर रही हूँ एक छोटे साइज़ का बारीक कटा प्याज, एक छोटे साइज़ का बारीक कटा टमाटर जिसके बीज को निकाल देना है, एक छोटे से साइज़ की बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। और साथ में मैं इसमें एक तिहाई कप जितनी उबले हुए Corns ऐड कर रही हूँ। ये मेरे घर में सबको बहुत ज़्यादा पसंद है। वैसे आपके घर में सबकी फेवरेट सब्ज़ी कौन सी है मुझे बताइएगा वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में। और एंड में मैं इसमें डाल रही हूँ सौ ग्राम जितना बारीक कटा हुआ Paneer. ये इसमें हेल्थ भी ऐड करेगा और प्रोटीन्स भी। अच्छा, मैं इसमें इतनी ही सब्जियाँ यूज़ कर रही हूँ, आप कोई भी और सब्ज़ी ऐड कर सकते हो और क्वांटिटीज़ भी सब्जियों के अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो। और इसके बाद अब हम इसमें सीजनिंग ऐड करेंगे, जिसके लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच Oregano. आप इसकी जगह पिज़्ज़ा सीजनिंग या मिक्स हर्ब्स डाल सकते हो। एक छोटा चम्मच डाल देंगे Red Chilli Flakes, बच्चों के लिए बना रहे हो तो थोड़ा कम रख सकते हो इसे। और साथ में इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग या फिर एक छोटा चम्मच डाल देंगे नमक और एक चौथाई छोटा चम्मच डाल देंगे काली मिर्ची पाउडर। और इसके बाद अब हम इसमें सॉसेस ऐड करेंगे, जिसके लिए मैं डाल रही हूँ इसमें दो बड़े चम्मच पिज़्ज़ा सॉस। आप पिज़्ज़ा सॉस की जगह कोई और अपनी मनपसंद सॉस डाल सकते हो या सिंपल Tomato केचप भी डाल सकते हो। और चार बड़े चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ मेयोनेज़। तो बस इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और इसी के साथ हमारी ये Stuffing तैयार हो गई है। तो Stuffing को अब हम एक साइड पर रखेंगे। और इसके बाद ना अब हम एक Homemade Garlic Butter बनाएंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पे ये थोड़ा सा नॉर्मल Butter लिया है, ये अमूल सॉल्टेड Butter है। इसे हमें मेल्ट कर लेना है। आप चाहो तो पैन में मेल्ट कर सकते हो या फिर माइक्रोवेव कर लो इसे। तो बस Butter को मैंने मेल्ट कर लिया है। अब इसमें डालेंगे हम आधा बड़ा चम्मच जितना बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन को आप कद्दूकस करके भी यूज़ कर सकते हो। और थोड़ा सा डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एक चौथाई चम्मच डाल देंगे Oregano और एक चौथाई छोटा चम्मच Red Chilli Flakes. तो बस इन सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे और इसी के साथ हमारा ये Homemade Garlic Butter तैयार हो गया है। आ, इसके बाद अब हम सबसे पहले अपने होममेड अवन यानी कि कढ़ाई को गर्म होने के लिए रखेंगे। तो आज की इस रेसिपी को ना मैं आपको दो तरीके से बनाना बता रही हूँ। एक हम इसे बेक करके बनाएंगे और दूसरा बनाएंगे तवे के ऊपर। और बेक करके बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कढ़ाई ली है, जिसके लिए एक मोटे तले की कढ़ाई में मैंने नमक डाल दिया है और फिर इसमें एक स्टैंड रख देंगे या किसी भी प्लेट को उल्टा करके रख दो और इसे ऊपर से ढक के मीडियम फ्लेम के ऊपर दस मिनट तक अच्छे से गर्म करना है। और इसके बाद मोल्ड को तैयार कर लेंगे। तो इसके लिए ना मैंने नॉर्मल स्टील की ही प्लेट ली है जो हम रेगुलर रूटीन में खाना खाने के लिए यूज़ करते हैं और इसको बस फॉइल से कवर कर दिया है।
अच्छा, इस तरह से फॉइल लगाने की बजाय आप चाहो तो प्लेट के ऊपर Butter पेपर भी लगा सकते हो। और इसके बाद अब हम इसे ग्रीस कर रहे हैं, जिसके लिए मैं ये Garlic Butter ही यूज़ कर रही हूँ ग्रीसिंग के लिए। आप नॉर्मल Butter या ऑयल या देसी घी यूज़ कर सकते हो। तो बस मोल्ड तैयार हो गया है। इसके बाद अब हम लेंगे थोड़ी सी Bread Slices, जिसके लिए मेरे पास आज Brown ब्रेड थी तो मैं यही यूज़ कर रही हूँ। आपके पास White ब्रेड हो तो आप वो भी ले सकते हो। और इस ब्रेड की ये जो साइड्स है ना, मैं इसी के साथ इसे यूज़ कर रही हूँ, बट आप चाहो तो इन साइड्स को निकाल सकते हो और इनके ब्रेड क्रम्स बना सकते हो। और इसके बाद अब हम सबसे पहले अपनी एक ब्रेड स्लाइस लेंगे और इसको ना इस तरह से बेलन से बस पतला पतला सा बेल लेंगे। और हाँ, इसे बेलने के बाद अगर आपको लगे कि कोई साइड इस तरह से टूट रही है तो आप इसको चाकू से निकाल दीजिए। और इसके बाद इस तैयार ब्रेड स्लाइस के ऊपर सबसे पहले हम लगाएंगे अपना ये Homemade Garlic Butter. और हाँ, Garlic का फ्लेवर अगर आपको पसंद नहीं है ना तो आप इसकी जगह इसमें प्लेन Butter भी लगा सकते हो। और इसके बाद अब ये जो Stuffing हमने बनाई थी इसको हम रखेंगे अपनी इस ब्रेड स्लाइस के ऊपर और डायगनली रख देना है इसे। तो इस तरह से हमें इसको सेंटर में रखना है। और इसके बाद अब मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ये प्रोसेस चीज़ लिया है, यानी कि जो चीज़ क्यूब मार्केट में मिलती है मैं उसको थोड़ा कद्दूकस करके डाल रही हूँ इसके ऊपर। चीज़ बिल्कुल ऑप्शनल है, वैसे बच्चों के लिए तो ये हेल्दी ही है, आप चाहो तो दे सकते हो, बट अगर आपको स्किप करना है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। और इसके बाद अब हम इन दोनों साइड्स को उठा कर ना इस ब्रेड को बस इस तरह से फोल्ड कर देंगे और इन दोनों एंड्स को सिक्योर करेंगे ताकि ये अपनी जगह पर इसी तरह से रहें। तो इसके लिए दो ऑप्शंस हैं, या तो आप इस तरह से एक टूथपिक ले लीजिए और इसको इसमें इंसर्ट कर देंगे। बट ये जो टूथपिक वाला तरीका है ना, ये मुझे थोड़ा कम पसंद है, क्योंकि जब हम ब्रेड को इस तरह से बेक करने के लिए रखते हैं ना तो वो कभी खुल जाती है। तो इसलिए मैं आपको एक दूसरा तरीका भी बताती हूँ इसको सील करने के लिए, जिसके लिए उसी तरह से ब्रेड स्लाइस को बेल लिया है, इस पर Butter लगाया और सेंटर में हम ये Stuffing रख रहे हैं और उसके ऊपर थोड़ा सा चीज़ कद्दूकस करके डाल रही हूँ मैं। और इसके बाद अब हम इसको फोल्ड करेंगे और इन एंड्स को अब सिक्योर करने के लिए ना टूथपिक लगाने की बजाय मैंने यहाँ पर ये एक फॉइल ली है और उसको बस इस तरह से रोल करके एक थ्रेड जैसी शेप में ले आए हैं। और इसको अब हम अपने इस रोल के ऊपर इस तरह से टाई कर देंगे, यानी कि बांध देंगे हल्का सा। तो बस इससे भी ये जो दोनों एंड्स हैं ये अपनी शेप में मेंटेन रहेंगे। और इसी के साथ हमारा ये एक पार्सल तैयार हो गया है। तो दोनों में से जो भी तरीका आपको कंफर्टेबल लगे ना, आप वैसे इसे बना सकते हो। और इसके बाद अब हम इन पार्सल्स को रखेंगे इस ग्रीस की हुई प्लेट में। और इसके बाद इन पार्सल्स के ऊपर भी थोड़ा थोड़ा सा Butter लगा देंगे। मैं वही Garlic Butter ही यूज़ कर रही हूँ। और इसके बाद अब हम इसे बेक करेंगे, जिसके लिए ये जो कढ़ाई हमने गर्म होने के लिए रखी थी अब ये भी काफ़ी अच्छे से गर्म हो गई है। तो इसमें अब हम अपनी इस प्लेट को रख देंगे और इसे ऊपर से ढक के अब हम इसे लो मीडियम फ्लेम के ऊपर बेक करेंगे तकरीबन आठ से दस मिनट तक, या तब तक जब तक कि ब्रेड अच्छे से क्रिस्पी हो जाएगी और चीज़ मेल्ट हो जाएगा। अच्छा, अगर आप इसे अवन में बनाना चाहते हो तो आपको पहले अवन को प्री हीट करना है एक सौ अस्सी डिग्री पर दस मिनट के लिए और फिर एक सौ अस्सी डिग्री पर ही उसको बेक करना है पाँच से छः मिनट तक, या तब तक जब तक कि ब्रेड अच्छे से क्रिस्पी हो जाएगी और थोड़ा चीज़ मेल्ट हो जाएगा।
तो इसे रखे हुए मुझे पूरे 11 मिनट हो गए हैं और अब आप देख रहे हो कि ब्रेड कितना अच्छे से क्रिस्पी हो गई है और ऊपर से भी कलर इसका थोड़ा सा चेंज हो गया है और चीज़ भी मेल्ट हो गया है। तो बस इसी के साथ तैयार हो गए हैं हमारे ये एकदम क्रिस्पी से यमी Bread Parcels. अब हम इन्हें निकाल लेंगे और इन्हें गर्मा गर्म सर्व करेंगे। अच्छा, सर्व करने से पहले ये जो टूथपिक है और ये जो फॉइल हमने इसको सिक्योर करने के लिए लगाई थी इसको हटा देंगे। तो आप देख रहे हो कि कितने यमी लग रहे हैं ये और कितना आसान था इसे बनाना। अच्छा, ये तो हुआ एक तरीका जिसमें हमने इसे बेक करके बनाया। अब मैं आपके साथ शेयर करूँगी इसको टोस्ट करके, यानी कि तवे पर आप कैसे बना सकते हो। तो उसके लिए बिल्कुल इसी तरह से हमें ये Bread Parcels बनाने हैं और उसके बाद ना आप कोई भी तवा या फिर पैन ले लीजिए और इसे पहले ग्रीस करना है। अभी मैंने गैस को ऑन नहीं किया है, तो सबसे पहले इसे ग्रीस करेंगे ऑयल या फिर Butter से। मैंने ऑयल यूज़ किया आपकी बार। और इसके बाद अब हम इसमें रख देंगे अपना ये पार्सल और फिर हम गैस को ऑन करेंगे और बिल्कुल लो फ्लेम के ऊपर रखेंगे और पैन को ऊपर से ढक देंगे और कोई अगर होल है इसमें तो उसे भी कवर कर देंगे और इसे बिल्कुल लो फ्लेम के ऊपर पकने देंगे तब तक जब तक कि ब्रेड नीचे से क्रिस्पी हो जाएगी और चीज़ जो है ये मेल्ट हो जाएगा। इस केस में ऊपर से ब्रेड का कलर चेंज नहीं होगा, बट नीचे से अच्छे से क्रिस्पी हो जाएगी ये। तो बस थोड़ी देर में ये ब्रेड बिल्कुल अच्छे से क्रिस्पी हो गई है। अब मैं इस पैन से निकाल कर फिर बाहर जाके चेक कराती हूँ आपको कि ये कैसी बनी है। तो थोड़ी देर ठंडी होने के बाद अब मैं आपको इसको चेक करा रही हूँ। आप देख रहे हो कि नीचे से काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी है, चीज़ अच्छे से मेल्ट हो गया था। तो इस तरह से चाहो तो आप टोस्ट करके भी बना सकते हो, बिल्कुल सेम फ्लेवर रहेगा इसके साथ भी। तो जैसे भी आपको कंफर्टेबल लगे आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हो। तो बस अब हम इसे गर्मा गर्म सर्व कर रहे हैं अपनी मनपसंद सॉस या चटनी के साथ। वैसे ये इतनी ज़्यादा यमी है ना, आपको कोई भी सॉस की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। और आप देख रहे हो कि ब्रेड नीचे से कितने अच्छे से क्रिस्पी हुई है और अंदर की ये यमी सी Stuffing बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है ये। तो आप भी ट्राई करिए सिंपल सी और आसान सी रेसिपी को। और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।